हेलो प्यारे विद्यार्थियों, आज हम करने जा रहे हैं लक्ष्मी नारायण मिश्र जी द्वारा लिखित एकांकी एक दिन से जुड़ा हुआ प्रश्न। प्रश्न इस प्रकार से आ सकता है, एक दिन एकांकी का सार अपने शब्दों में लिखिए अथवा लक्ष्मी नारायण मिश्र की एकांकी एक दिन के प्रतिपाद्य विषय पर विचार दीजिए। आइए इस पर चर्चा करते हैं। प्रस्तुत सामाजिक एकांकी में विवाह से पूर्व लड़की को देखने की अत्यंत महत्वपूर्ण प्रथा को आधार बनाकर यह बताया गया है कि भारतीय आदर्श तथा मान्यताओं द्वारा ही देश और समाज की उन्नति हो सकती है। एकांकी के प्रमुख पात्र राजनाथ एक गाँव के कच्चे मकान में रहते हैं। राजनाथ खाते पीते परिवार से संबंध रखते थे। वह पुराने विचारों के हैं और वंश की मर्यादा तथा भारतीय आदर्श पर अपना सर्वस्व निछावर करने को तैयार रहते हैं। उधर उनका जवान बेटा आधुनिक विचारों का समर्थक है। राजनाथ की एक बेटी शीला भी है जो विवाह के योग्य हो चुकी है। मोहन अपने एक सहपाठी निरंजन को गाँव इस उद्देश्य से बुलाता है कि वह उसकी बहन को देखकर उससे बातें करके यदि उसे पसंद करता है तो उसके विवाह, उसका विवाह उससे कर दिया जाए। निरंजन अमीर घराने का बेटा है। उसके पिता नामी वकील हैं जो कल को हाई कोर्ट के जज भी बन सकते हैं। उनकी कई कोठियाँ हैं, कारें हैं, किंतु राजनाथ को भारतीय आदर्श के विरुद्ध विवाह से पूर्व लड़की को दिखाना पसंद नहीं है। उनका बेटा मोहन इसे झूठी मर्यादा मानता है, जबकि राजनाथ इसे अपनी इज्जत का ढिंडोरा पीटना मानते हैं। मोहन कहता है कि विवाह से पूर्व लड़की को देखने का चलन आजकल आम हो चुका है। बड़े घरों में तो लड़की बिना देखे विवाह ही नहीं होता। दूसरे, मोहन अपनी बहन शीला के सुख के लिए तो यह कसब कर रहा है। एक अमीर घर में जाकर शीला सुखी ना रहेगी क्या? मोहन स्वयंवर को भी इसी देश की मर्यादा मानता है। मोहन की स्वयंवर की युक्ति इसको सुनकर कहते हैं कि स्वयंवर में कन्याओं को वर चुनने का अधिकार होता है, जबकि आज का लड़का विवाह से पूर्व लड़की देखने चा, चाहता है, उससे बातें करना चाहता है। वह पसंद का अधिकार केवल अपने अपना मानता है, लड़की का नहीं। मोहन शिकायत करता है कि निरंजन ने शीला का नाम लेकर पुकारा और एक गिलास पानी मांगा, लेकिन शीला नहीं गई। इससे उसने अपना अपमान समझा। वह तो रात में ही जाने को तैयार था। मैंने उसे रोका और कहा, बच्ची है, जाने दो। इस पर राजनाथ कहते हैं कि जो काम वह किसी भी नौकर से ले सकता है, वह उसने तुम्हारी बहन से लेना चाहा, केवल इसलिए कि अकेले में वह भर आँख उसे देखे, दो बातें पूछे, उसके बाद उससे कहता पैर दबाने के लिए। राजनाथ मानते हैं कि सब बातें तय हो जाने पर वह लड़की दिखाने के लिए तैयार हो जाता, पर निरंजन को कभी नहीं। विवाह से पहले जो लड़का लड़की को स्वयं देखना चाहता है, वह असभ्य है। पसंद करने का अधिकार वह अपने मानता है, कन्या का नहीं। वह प्रगति को रोकने के पक्ष में नहीं, परंतु प्रगति अंधों की नहीं, आँखों वालों की होती है। राजनाथ अपने बेटे को धन से पद, प्रतिष्ठा और अलग करके देखने की सलाह देते हैं। राजनाथ मोहन की यह बात भी बताते हैं कि निरंजन के दादा रघुनाथ चौधरी उनके पिता के मुंशी थे। उसके पिता बचपन में उसके यहाँ साथ खेला करते थे। आज वह नामी वकील है तो कल हाईकोर्ट का जज भी बन जाएगा, किंतु संस्कार तो वही रहेंगे। शीला और निरंजन के संस्कार में बहुत अंतर है। थोड़ी देर बाद शीला वहाँ आती है। वह अपने पिता से निरंजन से बात करने की हामी भरती है। साथ ही कहती है कि वह उसे निरंजन को इस योग्य नहीं छोड़ेगी, फिर कभी किसी स्त्री के साथ ऐसा व्यवहार करे। तो उसे लुक छिप कर देखना चाहता है, उसके भीतर पुरुष कहाँ है? बेटे की बात सुनकर राजनाथ भी उसे निरंजन से बात करने की अनुमति दे देते हैं। शीला और निरंजन की भेंट होती है। शीला अपने अकाट्य तर्कों तथा भारतीय आदर्शों द्वारा निरंजन को परास्त कर देती है। शीला कहती है, आपकी अवस्था का पुरुष जब मेरी आयु की लड़की के पास आता है, अंधा हो जाता है और कहीं संयोग से लड़की सुंदर हो तो वह उन्मत्त हो उठता है। अंधा क्या देखेगा, उन्मत्त क्या समझेगा? आपको साहस कैसे हुआ कि यहाँ तक चले आए मुझे देखने के लिए? निरंजन शीला के सामने लाजवाब हो गया। शीला भारतीय आदर्श का हवाला देते हुए कहती है कि उसे अपने पिता से स्वीकृति प्राप्त करनी चाहिए। अंत में निरंजन कहता है कि इस एक दिन में मेरा सारा जीवन समा गया। निरंजन के इसी कथन से एक दिन एकांकी समाप्त हो जाती है। धन्यवाद विद्यार्थियों।